Hello friends, welcome back to my channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम उड़द दाल के पापड़ बनाएंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से। खाने के साथ अगर पापड़ हो तो खाने का स्वाद और भी बढ़ जाता है। वैसे तो कई तरीके के पापड़ बनाए जाते हैं, पर ज़्यादातर लोगों को खाने के साथ उड़द दाल का पापड़ ही अच्छा लगता है और घर के बनाए पापड़ तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक किलो उड़द दाल का आटा लिया है। ये मेरा घर का पिसा हुआ आटा है, इसलिए हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल दाल से बना है। सबसे पहले हम इसे एक बड़ी सी थाली में या एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक किलो पापड़ के लिए एक पैकेट रेडीमेड पापड़ मसाला लिया है। आप ये किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पूरा पैकेट हम इसमें डाल देंगे। इसमें ऊपर से आपको नमक या मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें इस मसाले को आटे में अच्छी तरीके से मिला लेना है ताकि हमारा जो मसाला है पूरे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए, कहीं पर नमक या मसाला कम ज़्यादा ना हो। इसलिए हमने इसे सूखे आटे में अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ठंडा पानी डाल देंगे और इसका एक टाइट डो बनाएंगे। उड़द के पापड़ के लिए जब भी हम आटा लगाते हैं तो हमें इसका जो आटा लगाना है वो टाइट लगाना है। जिस तरीके से हम पूरी का आटा लगाते हैं उससे भी टाइट हमें ये आटा लगा लेना है। आप देख सकते हैं मैंने ये आटा लगा लिया है और ये मैंने बहुत ही टाइट लगाया है। अब हम इसके चारों तरफ हल्का हल्का सा तेल लगा लेंगे ताकि ये सूखे नहीं। अब हम इसे तीन से चार घंटे के लिए ढककर साइड में रख देंगे। उसके बाद ही हम इसके पापड़ बनाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दो किलो का आटा लगाकर दो बड़े से गोले बना लिए थे। एक किलो आटा मैंने बाद में लगाया था। अब हमें आटे को कूटना होगा। ये देखिए, आटा कूटने के लिए मैंने यहाँ पर सिलबट्टा ले लिया है। सबसे पहले हम इस आटे को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे ताकि हमें इसे कूटने में आसानी हो। ये देखिए, ये मैंने आधा आटा ले लिया है। इसके ऊपर हम हल्का हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसे कूट लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें इसे कूटते जाना है और कूटने एक तरफ से जब ये कूट जाएगा तब हम इसे फोल्ड कर लेंगे और दूसरी साइड से भी कूट लेंगे। इसी तरीके से हम इसे फोल्ड करते जाएंगे और इसे कूटते जाएंगे। कूटने से हमारा आटा बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है और इसमें एक लचीलापन आ जाता है। इसी से हमारे पापड़ जो हैं बहुत ही पतले बेले जाते हैं, इसीलिए इसे कूटना बहुत ही ज़रूरी होता है। ये देखिए, हमारा आटा बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। जिस तरीके से हम रोटी का आटा बनाते हैं उस तरीके से ये सॉफ्ट हो गया है। कूटने के बाद हम इस आटे को थोड़ी देर खींच लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से खींचने से इसमें लचीलापन आता है और इससे हमारे पापड़ बहुत ही पतले बेले जा सकते हैं। ये देखिए, हमने इसे बहुत ही अच्छी तरीके से खींच लिया है और ये अब जल्दी से टूट नहीं रहा है। अब हम इसका एक लंबा सा रोल बना लेंगे। ये देखिए, मैंने इसका एक लंबा सा रोल बना लिया है। अब हम चाकू की मदद से इसके छोटे-छोटे पेड़े काट लेंगे। जितने भी पापड़ आपको बड़े या छोटे बनाने हैं उस हिसाब से आप इसके पेड़े काट सकते हैं। अब हम इन पेड़ों को हल्का सा फ्लैट कर देंगे और एक बाउल में रखते जाएंगे। इसी तरीके से सारे पेड़े फ्लैट करके हम रख लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर थोड़े से पेड़े काट लिए हैं। अब मैं इसे आपको बेल कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से हम एक पेड़ा ले लेंगे और इसे उड़द दाल के सूखे आटे में डस्ट करके बेल लेंगे। अगर आप चाहें तो चावल के आटे से भी इसे डस्ट करके बेल सकते हैं। अगर आपको आटा नहीं लगाना तो इन्हें तेल लगाकर भी बेला जा सकता है। तो ये देखिए, इसी तरीके से हमें इसके पापड़ बेल लेने हैं। पापड़ हमें ज़्यादा पतले भी नहीं बेलने हैं, क्योंकि ज़्यादा अगर पतला पापड़ हो जाता है तो तेल में फ्राई करते समय ये तुरंत लाल हो जाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसका एक पतला सा पापड़ बेल लिया है। इसी तरीके से हम सारे पापड़ बेल लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर थोड़े से पापड़ बेल लिए हैं। अब हम इन्हें सुखाएंगे। यहाँ पर मैंने एक मेन कपड़ा बिछा दिया है, इसी के ऊपर हम ये सारे पापड़ डाल, आप चाहे तो सूती कपड़े पर भी इन्हें फैला सकते हैं। ये देखिए, मैंने सारे पापड़ फैला दिए हैं। लगभग पंद्रह मिनट के बाद हम इन पापड़ को पलटी कर देंगे। एक तरफ से पंद्रह मिनट सुखा लेंगे, उसके बाद हम इन्हें दूसरी तरफ से भी पंद्रह से बीस मिनट के लिए सुखा लेंगे। इन्हें ज़्यादा कड़क धूप में सुखाने की ज़रूरत नहीं होती है, नहीं तो ये टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। इसी तरीके से हम सारे पापड़ सुखा लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर पापड़ों को अच्छे तरीके से सुखा लिया है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के पापड़ भी बनाए हैं और थोड़े से पापड़ मैंने बड़े साइज़ के भी बना लिए हैं। ये आप अपने पसंद से बना सकते हैं। अब मैं इन्हें फ्राई करके आपको दिखा दूँगी। ये देखिए, गैस पर हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इन पापड़ों को फ्राई करने के लिए तेल हमेशा मीडियम गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये तुरंत ही लाल हो जाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम पापड़ को डाल देंगे और ये दोनों तरफ से जब ये अच्छे से फूल जाएगा तब हम इन्हें तुरंत ही निकाल लेंगे, नहीं तो ये तुरंत ही लाल हो जाते हैं। ये देखिए, कितना क्रिस्पी और क्रंची हमारे पापड़ बने हैं। लग रहे हैं ना ये बिल्कुल मार्केट वाले लिज्जत पापड़। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं क्योंकि हमने इन्हें घर पर बनाया है, इसमें मिलावट बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।